Hello my beautiful soul family, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बेहतर कर रहे होंगे, खुश होंगे, खुशहाल होंगे, ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप सबको मिल रही होंगी। और अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो एंजल्स आप सबकी हील करे, उसे अच्छे अच्छे मुकाम पर आपको आप सभी को पहुंचाए। एंड आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सभी मेरी फैमिली का हिस्सा बने। तो आज हम देखने वाले हैं आपके लिए करियर में क्या आने वाला है। बहुत लंबे टाइम बाद मैं करियर रीडिंग कर रही हूँ और वो भी किसी के किसी ने सजेस्ट किया, मुझे नाम याद नहीं है उनका, लेकिन हाँ उन्होंने सजेस्ट किया मुझे कि आ, करियर की रीडिंग कीजिए प्लीज़। तो या आपकी आप सभी के लिए फिर मैं कलेक्टिव रीडिंग लेके आई हूँ। So you have two piles, pile number one focus card, pile number two peace card. आपको जो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे चूज़ कर लीजिए। Close your eyes and choose one pile, और आप दोनों भी देख सकते हो अगर आपको दोनों ही अट्रैक्ट कर रहे हैं। नंबरिंग के हिसाब से आप कर सकते हो। यहाँ पे है फाइव मतलब fourteen, one plus four five, और टू प्लस एट टेन या फिर ट्वेंटी एट। जो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है उसे चूज़ कर लीजिए। ओके, I hope कि आपने चूज़ कर लिया होगा। Let's start with the pile number one. Okay, so जिन्होंने भी पाइल नंबर वन को चूज़ किया है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप किसी चीज़ पे वर्क कर रहे हैं फ़िलहाल, किसी काम पे आप वर्क कर रहे हैं, कोई ऐसा काम है जिस पे आप दिन रात जुटे हुए हैं, जिसे आप बहुत जल्दी करना चाहते हैं, जिस पे आप फोकस करे हुए हैं बहुत ज़्यादा। आपने ना दिन देखा ना रात देखा, आप लगे हुए हैं बिल्कुल कि हाँ मुझे वो चीज़ चाहिए ही चाहिए, मुझे वो चीज़ पानी ही पानी है, चाहे किसी भी तरीके से, लेकिन मुझे ये चीज़ चाहिए। एंड मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपकी ये मेहनत रंग लाएगी। आपके लिए जो आप काम कर रहे हो फ़िलहाल वो अपॉर्चुनिटी ज़रूर मिलेगी। रुकिए, मुझे ना कुछ दिखा, आ, शायद नहीं, या या ये रहा। आ, सी कहते हैं ना कि पलक, आँख की पलक, मुझे वो दिखी यहाँ। और आ, आप विश मांगते हैं हमेशा गॉड से कि आ, ये काम मेरा बन जाए, तो आपकी वो विश है ना गॉड पूरी करने वाले हैं। आपने जो विश मांगी है वो फुलफिल होने वाली है। Just need to focus on your goal. अपने आप पे फोकस कीजिए, अपने गोल पे फोकस कीजिए, बिल्कुल भी अपना ध्यान मत भटकने दीजिए कहीं भी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि चेंज आपकी लाइफ में आए। आपका जो आप काम कर रहे हो उस काम पे आपको सक्सेस मिले, क्योंकि मुझे यहाँ पे बैक में जो है ना सन दिख रहा है, सन की पावर दिख रही है। सो डेफिनेटली मुझे नज़र आ रहा है कि जिस चीज़ पे आप फोकस कर रहे हो वो होगी। यूनिवर्स है आपके साथ, आपको बस संयम रखना है, कामनेस के साथ काम पे फोकस कीजिए, उस पे लगे रहें। मुझे ज़्यादातर चांसेस हैं लोगों के यहाँ कि आप किस का, जिस भी काम पे लग रहे हो उसके सक्सेसफुल होने के चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहे हैं। Now let's see with the oracle deck, oh sorry tarot card, and after that हम ओरेकल डेक से लेंगे एक कार्ड और फिर आप सभी के लिए गाइडेंस के तौर पे हैंडमेडेड कार्ड से देखेंगे क्या रहेगा। ओके, पता नहीं मैं अपने जो हैंडमेडेड कार्ड्स हैं उनकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हूँ, इस वजह से नहीं कि आ, मैंने <laughs> मैंने बनाए नहीं, क्योंकि ये मुझे एग्जैक्ट आंसर देते हैं। सो या now let's see क्या आने वाला है पाइल नंबर वन के लिए करियर में। माँ प्लीज़ एंजल्स टेल मी। आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को सुधारने की ज़रूरत है। कम्युनिकेशन स्किल अगर आप सुधारेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। If you are preparing for any interview, अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं then आपको अपनी uh, uh, थोड़ी सी लैंग्वेज, अपना पर्सनैलिटी को डेवलप करना चाहिए। पर्सनैलिटी पे ध्यान दीजिए अगर आप इंटरव्यू वगैरह के लिए सोच रहे हैं कहीं। सो बोलने से पहले उसका चिंतन करें दिमाग में, उसके बाद ही बोलें। क्या आ रहा है पाइल नंबर वन के लिए करियर में माँ? प्लीज़ टेल मी। आप वरीड हैं, परेशान हैं कि कुछ नहीं हो रहा है मेरा करियर में। ओके, आपने कोई एक चीज़ चुनी है जिस पे आप लगे हुए हैं, एकदम फोकस करें। मुझे यहाँ पे भी है ना एक ग्लोब टाइप दिखा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और यहाँ पे भी मे बी आप कहीं कोई यहाँ पे मुझे है ना ये वर्ल्ड क्या कहते हैं ग्लोब दिख रहा है, तो मे बी आप किसी ऐसे फील्ड से हैं, मे बी जियोग्राफी जियोग्राफी से हैं, या फिर आपको वर्ल्ड से रिलेटेड कोई हम्म इंटरनेशनल कोई बिजनेस हो सकता है, व्यापार हो सकता है, कोई कुछ ऐसा है जो कहीं ना कहीं पूरी अर्थ से जुड़ा है, कहीं ना कहीं कुछ ऐसा है जो पूरे के पूरे ग्लोब से जुड़ा है।
जो आपने चुना है ना, आपने बेहतर चुना है और आपको मुझे उसमें सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है। मुझे एक सॉन्ग याद आ रहा है आपके लिए, शाहरुख खान का है, चांद तारे तोड़ लाऊं सारी दुनिया पर मैं छाऊं, बस इतना सा ख्वाब है, हाँ बस इतना सा ख्वाब है। तो या आप चाहते हैं कि आप चांद तारे तोड़ लाएं, <laughs> सारी दुनिया पे आप ही आप छाएं, तो या जिस चीज़ पे आप फोकस कर रहे हैं ना उस पर करते रहें, मुझे उसमें सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है। देखिए मैं गाने पे मत जाया कीजिए मेरे, क्योंकि मैं बहुत इतना अच्छा नहीं गाती हूँ, लेकिन हाँ कई दफ़ा मुझे ऐसा लगता है कि सॉन्ग्स जो होते हैं वो कहीं ना कहीं हमारी लाइफ से रिलेट करते हैं और वो कुछ ना कुछ मैसेज हमें दे के जाते हैं, इसीलिए मैं आप सभी को हमेशा सॉन्ग सजेस्ट करती हूँ। सो या आपको ज़रूर अथॉरिटी मिलने वाली है definitely if you are preparing for a job और इंटरव्यू एनीथिंग, जिस एग्ज़ाम के लिए भी, तो मुझे वहाँ सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है। बस आपको अपना फोकस वहीं पे रखना है। ओके, ये कार्ड मुझे पहले भी दिखा था, नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स। बहुत ज़्यादा परेशान हैं आप, रेस्ट नहीं कर रहे हो, रेस्ट करें, जो होना है होगा, ठीक है। आप वरीड मत रहें कि क्या होगा, क्या क्या चल रहा है, ये ये हो बनेगा या नहीं बनेगा काम। आप अपने आप पे बस फोकस करते रहे। गॉड है ना, गॉड देख रहे हैं आपकी मेहनत। आप बस कर्म पे फोकस कीजिए, फल की चिंता ना करें, ठीक है। Don't worry. King of cups, definitely आपको सक्सेस मिलेगी, आप वैसे ही वरीड हो रखे हो डेफिनेटली। नाइन ऑफ वॉन्ड्स, फिर से देखो, वर्क वर्क वर्क, कितना वर्क, हाँ कितना करोगे। इतना भी वरीड मत रहो, इतना भी परेशान ना रहो कि आपको लगे कि अरे मैंने तो बहुत ही ज़्यादा कर दिया। देखो वरीड तो रहो मत, आप बहुत ज़्यादा वरीड हो अपने करियर को लेके। मुझे आपको अपॉर्चुनिटी मिलती हुई नज़र आ रही है, एक नहीं दो दो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हुई नज़र आ रही हैं। एक टेम्परेरी टाइम के लिए है, एक बहुत ज़्यादा ऐसा है कि आपकी किस्मत बदल देगी और लॉन्ग टर्म के लिए होगी।
ए या फिर आप ऐसे ऐसा कर सकते हैं कि साइड बिजनेस आप कर रहे हो तो वो भी चलता रहेगा, लेकिन आपकी जॉब भी जो है मुझे लगती हुई नज़र आ रही है। आप जो ये परेशान की परेशानी की जो ये कार्ड्स आए हुए हैं यहाँ पे, इनसे थोड़ा सा काम रहें, ज़्यादा ओवर मत करें, बर्डन मत लें, एकदम फन के साथ काम करें, जो कर रहे हैं मज़े के साथ कीजिए, ताकि आपको टेंशन ना रहे और आप जल्दी से जल्दी उस चीज़ को रिसीव कर सकें। समझ में आ रहा है? इतनी टेंशन क्यों भाई? करियर में अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, दो दो अपॉर्चुनिटी मुझे आती हुई नज़र आ रही है। जिस चीज़ पे काम कर रहे हो उस चीज़ पे करते रहो, उसमें मुझे सक्सेस दिखाई दे रही है यहाँ आपके लिए, और फिर भी आप वरीड हैं, ऐसा क्यों? हम्म ऐसा क्यों? इतना वरीड थोड़ी होना है, इतना ना हो, ठीक है? क्या रहेगा? ओके ओके ओके, देखा, if you are a businessman और आप अगर खुद का कुछ करते हो तो उसमें देखो सक्सेस मिलेगी आपको। ये जो एनर्जी है ना, ये सारी की सारी एनर्जी जो आपको थोड़ा सा पर प्रॉब्लम दे रही थी, सॉरी मैं एक मिनट रुकिए, मैं इसे यहाँ रख देती हूँ ताकि आप लोगों को है ना कार्ड सही से दिखें। हम्म या तो ये देखें, यहाँ पे जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, जो भी परेशानियाँ आपको आ रही हैं, उन परेशानियों को छोड़ दें, ज़्यादा ना सोचें, ज़्यादा मत सोचें क्या होगा, क्या होने वाला है और क्या रहेगा, कैसा रिजल्ट रहेगा, मैं तो तैयारी कर रहा हूँ, अच्छी नहीं हो रही है, लेकिन मैं ये रह गया वो रह गया। Don't worry, काम प्लीज़, शांत रहें। जानती हूँ कि बहुत ज़्यादा आप वरीड हैं अपने करियर को लेके, बट अगर इतने वरीड रहोगे तो याद क्या रहेगा बच्चों। हम्म अगर आप बाहर जाने का ट्राई कर रहे हो, मार्केटिंग में ट्राई कर रहे हो, गो अहेड, हो सकता है बहुत अच्छा काम बनेगा। अगर आप कहीं बाहर दूसरी सिटी में जाने का ट्राई कर रहे हो, आप जा जाने वाले हो या जा सकते हो, बहुत जल्दी चांसेस हैं कि आपका वो वहाँ से वीज़ा वगैरह का हो जाए, काम बन जाए। एंड अगर आप किसी चीज़ पे वर्क कर रहे हो फ़िलहाल, जैसा कि मुझे दिखा, हाँ आप किसी चीज़ पे फोकस किए हुए हैं, वर्क किए हैं, तो मुझे वहाँ पे आपको सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है, डेफिनेटली सक्सेस मिलती हुई नज़र आ रही है। आप इंजॉय करोगे, आप उस चीज़ को एंजॉय करने वाले हो और फाइनेंशियली जो है अबंडेंस आने वाली है, बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली हैं, एक नहीं दो दो। एक तो आपके साइड बिजनेस से, अगर आप साइड साइड बिजनेस करते हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप जिस फील्ड में काम करते हो वहीं आपको दो अपॉर्चुनिटी मिले, एक लॉन्ग टर्म के लिए होगी, एक शॉर्ट टर्म के हो के लिए होगी। और ये हो सकता है आपको लगे कि हाँ भाई शॉर्ट टर्म वाली अच्छी है, इसमें ज़्यादा मुनाफा हो रहा है, लेकिन मैं आपको बोलूँगी भाई थोड़ा दूरदर्शी बनिए, थोड़ा सा दूर की सोचिए, वो बेहतर रहेगा आपके लिए, ताकि आपको जो है फाइनेंशियल्स में ग्रोथ मिले बहुत ज़्यादा, ठीक है। Now let's see with the oracle deck. I hope कि आपके लिए ये थोड़ा सा यूजेबल रही होगी रीडिंग। तो करियर का यही है, मुझे अपॉर्चुनिटी आती हुई नज़र आ रही है आपके लिए। आप वेट कर रहे हो जिस चीज़ का, वो वेट ख़त्म होने वाला है बहुत जल्द। मुझे ऐसा नज़र आ रहा है सितंबर का महीना आपके लिए, आ, सितंबर अगस्त, ये दो महीने आपके लिए कुछ गुड न्यूज़ लेके आ सकते हैं और इसी वजह से आप वरीड हैं। काम रहें प्लीज़, मेडिटेट कर सकते हैं आप, सेल्फ लव कीजिए, अबंडेंस आपकी तरफ आने वाली है। You need to love yourself, okay okay hmm देखिए वही चीज़ है, दूरदर्शी बनिए, पास का मत सोचे कि पास में मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है, दूरदर्शी बने। दूर में मतलब क्या है, क्या मुझे लॉन्ग टर्म तक फ़ायदा दे सकता है, ऐसा कौन सा वर्क है जो मुझे लॉन्ग टर्म तक फ़ायदा देगा। सो या एक अथॉरिटी, एक पावर मिलने वाली है आपको, don't worry. मुझे यहाँ पे पता क्या दिख रहा है, अगर आप बिजनेस में हैं वहाँ मुझे आपको अपॉर्चुनिटी मिलती हुई नज़र आ रही है, या वहाँ पे आपको प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ रहा है। अगर आप कहीं बाहर जाने का ट्राई कर रहे हैं कम्युनिकेशंस में, या फिर ऐसा हो सकता है मार्केटिंग में अगर आप ट्राई करना चाहते हैं, या फिर बिज़नेस वगैरह कुछ है तो वहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। और अगर आप कहीं बाहर जाने का ट्राई कर रहे हो वहाँ पे आपका वो वीज़ा जो है आ, स, आ, हो जाए, काम वो बन जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप शिफ्ट हो जाएं दूसरी कंट्री में। अगर आप किसी चीज़ पे काम कर रहे हैं, फिलहाल मुझे यहाँ फोकस की एनर्जी दिखी तो वो काम आपका बनता हुआ नज़र आ रहा है। उसके साथ साथ मुझे यहाँ पे दो अपॉर्चुनिटी आपके लिए नज़र आ रही है। एक अपॉर्चुनिटी वो है जो लॉन्ग टर्म के लिए होगी, एक वो है जो थोड़े से शॉर्ट टर्म के लिए होगी। आप जो ये वरीड हैं, ये एनर्जी, ये बर्डन, इसको रिलीज़ कर दीजिए। Don't worry क्या होगा क्या नहीं होगा, सब कुछ ठीक होगा। ओके, let's see क्या है आपके लिए। प्लीज़ एंजल्स व्यूअर्स को गाइड करें, गाइड करें व्यूअर्स को, क्या कहना चाहते हैं आप, guide my viewers.
Abundance, oh my God, मैंने आपको अबंडेंस का कार्ड दिखाया था ना, फिर से आया है आपके लिए। डेफिनेटली ढेर सारी अबंडेंस, ढेर सारी प्रोस्पेरिटी वेट कर रही है। बहुत जल्द आप, बहुत जल्द कोई सक्सेस आपको मिलने वाली है। No need to worry. Oh my God, thank you, thank you angels. Not the right time, it's not the right time जिस चीज़ के लिए अभी आप बोल रहे हैं, लेकिन हाँ, नो नीड टू वरी, सब कुछ ठीक होगा, क्योंकि आपके लाइफ में फैमिली का सबसे, अपने ब्लड ग्रुप का या फिर अपनी blood line, sorry blood group बोल रही हूँ, अपनी ब्लड लाइन का सबसे प्रॉस्पेरिटी वाला पर्सन आप होंगे, मतलब जिसके पास ढेर सारी प्रॉस्पेरिटी होगी, ढेर सारा नेम फेम अबंडेंस होगी, ठीक है। Now let's see any guidance. Okay, thank you angels, please angels guide me. क्या कहना चाहते हैं आप व्यूअर्स को? अपनी फैमिली का अगर कोई ट्रॉमा है जो आपको पास में बहुत ज़्यादा, पास्ट में बहुत ज़्यादा पेन देता है, या आप, आप सोचते हो तो पेन मिलता है, उसे रिलीज़ कर दीजिए। You are healer, so use your power. आप हीलर हैं। Give yourself a chance, अपने आप को एक चांस दीजिए। नरिश your self, अपने आप को नरिश कीजिए, अपने आप को फॉरगिव कीजिए। अगर आपसे कोई मिस्टेक हुई है, कोई गलती हुई है, then forgive. Don't compare yourself with other, you are the best. मैंने दी बोला, you are the best, okay, I am the best, ये वाली चीज़। It's right time to take action. आप अगर कुछ करने का सोच रहे हैं then go ahead, कर सकते हैं। So yeah, that's all for you. I hope you like the video, enjoy the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है then like कीजिए, if you are new here subscribe कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, और if you want your personal reading then मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिए। Thank you, love you, bye bye. Pile number one. Hello pile number two, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बेहतर होंगे। सो पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी ये वाला कार्ड चूज़ किया है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपनी लाइफ में बहुत सारा पीस चाहते हो। आप अपने सराउंड में कोई ऐसी एनर्जी नहीं चाहते जो आपको परेशान करे। आप अपने सराउंड में एकदम पीसफुल एनर्जी चाहते हो। आप अपने सराउंड में अपने ओरा को, अपने चक्रास को बैलेंस करना चाहते हो। आप अपने आप को हील करना चाहते हो। आप इस प्रोसेस पे हो कि आप अपने आप को हील करें। आप में से बहुत सारे लोग जिस भी चीज़ के लिए यहाँ पे हैं, जो भी वीडियो देख रहे हैं, आ, किसी स्पेसिफिक करियर के लिए अगर आप ये देख रहे हो तो आप उसे मैनिफेस्ट कर रहे हो। You are manifesting that particular aim और गोल, ठीक है।
मुझे यहाँ पे यहाँ पे एक लाइट दिखी अभी अभी। सो, या आपको कहीं ना कहीं और नॉलेज गेन करने की ज़रूरत है, या फिर आप पे जो है आपको अपनी नॉलेज का टेस्ट करने की ज़रूरत है कि कितनी ही नॉलेज है मुझे इस सब्जेक्ट के बारे में। हम्म आप म्यूज़िक लवर हैं, अगर आप म्यूज़िक में कुछ करना चाहते हैं, डांसिंग, म्यूज़िक, आर्टिस्ट हैं अगर आप, तो आपको उसमें सक्सेस मिलेगी। आपको कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिलने वाला है जहाँ पे आप अपना टैलेंट शो करने वाले हैं। या वेट, क्या हो गया, विजिबल नहीं है क्या? हाँ यस, अगर आप योगा में हैं, मेडिटेशन वगैरह आपको आती है तो आपको वो सिखानी चाहिए लोगों को। ये आपका एक प्रोफेशन बन सकता है। Don't take it lightly कि हाँ भाई मुझे बस योगा ही तो आती है, मुझे बस मेडिटेशन करवाना ही तो आता है। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आज के टाइम में। सो आप कोई ऐसा अपना खुद का बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हो इससे। या हम्म आप अपने आपको अगर चक्रा बैलेंसिंग आती है, आपको मेडिटेशन अगर आती है, अगर आपको हीलिंग करनी आती है लोगों की, तो then ये भी एक प्रोफेशन बन सकता है आपका। Not for everyone, ठीक है, सबके लिए नहीं है। बहुत सारे लोग यहाँ पे वो मैनिफेस्ट कर रहे हैं जो आप चाहते हैं। मल्टीटास्कर हो सकते हैं मे बी आप। Please angels tell me, pile number two के लिए क्या आ रहा है करियर में? पाइल नंबर टू के लिए करियर में क्या आ रहा है? Please please tell me angels, बताएं मैम प्लीज़। इतने सारे कार्ड्स नहीं ले सकती मैं। Please angels. And शून्य, जजमेंट। आप कहीं फॉरेन कंट्री में जाने का ट्राई कर रहे हो क्या? किसी दूसरी कंट्री में जाने का ट्राई कर रहे हो क्या आप? अगर आप ऐसा कर रहे हो ट्राई कि हाँ भाई मुझे दूसरी कंट्री में जाना है, लॉयर वगैरह जज वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हो, तो हाँ करते रहें। थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज ज़रूर आएंगी पर वो काम आखिर में बन जाएगा।
अगर आप म्यूज़िक लवर हैं, जैसा कि मैंने बोला, अगर आप म्यूज़िक लवर हैं तो अपना म्यूज़िक, अपना टैलेंट शो कीजिए, दुनिया को शो कीजिए, दुनिया इसे बहुत ज़्यादा पसंद करेगी। शुरुआत में तो आपको लगेगा कि कुछ नहीं हो रहा, बाद में बहुत सारा प्रॉफिट आपको मिलेगा। अगर आप ढेर मतलब ऐसा आपका नेचर है या फिर आपका आप चाहते हैं कि मैं वर्ल्ड ट्रैवल करूं, हाँ भाई मुझे दुनिया को घूमना है, और उसके साथ साथ मुझे आ, अगर आपको ऐसा है कि आप ओशियन से कुछ है, सी ओशियन मुझे ना यहाँ पे नज़र आ रहा है, अगर उससे कुछ रिलेटेड वर्क है, नेवी वगैरह, हाँ नेवी, अगर आप नेवी वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हो अच्छा रहेगा, करते रहें। फिलहाल आप अपने फाइनेंसेस को लेके बहुत ज़्यादा वरीड हैं, बहुत ही ज़्यादा वरीड हैं। इतना वरीड क्यों हो रहे हो? कुछ नहीं होने वाला है, सब ठीक रहेगा। Queen of wands, hmm job मिलने वाली है, अपॉर्चुनिटी आने वाली है, अथॉरिटी मिलने वाली है। अगर आप खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कर सकते हैं। अभी लॉस दिख रहा है आपको, आगे नहीं होगा। आप लीड करोगे बहुत सारे लोगों के लिए, लीडर बनोगे, बहुत सारे लोगों को लीड करने वाले हैं आप, बहुत सारे लोगों को लीड करेंगे आप। और या यहाँ पे है ना, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है, या फाइनेंसेस आपके थोड़े से ख़राब चल रहे हैं, फाइनेंसेस में दिक्कत आ रही है, इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा है किसी काम में, बहुत ज़्यादा वरीड हो रखे हो। अपॉर्चुनिटी तो सॉरी अपॉर्चुनिटी तो आ रही है आपके लिए, कोई कोई काम तो आपके लिए आ रहा है, लेकिन वो इतना प्रॉफिट नहीं देगा। जो आप करना चाह रहे हैं ना वो कीजिए। कोई आ रहा है, अपॉर्चुनिटी तो आ रही है, कोई ज़रूर कुछ ना कुछ आपके लिए आ रहा है, आपकी लाइफ में एंटर करने आ रहा है, ठीक है।
लेकिन जो आप करना चाह रहे हैं उस पर अगर आप काम करेंगे तो वो आपके लिए बेहतर रहेगा, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। स्टार्टिंग में हाँ आपको थोड़ा सा ये लग सकता है कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन बाद में आपको उस चीज़ में प्रॉफिट नज़र आएगा। प्लीज़ एंजल्स गाइड मी। आप में से बहुत सारे लोग कोई जॉब भी चेंज करना चाहते हैं क्योंकि आपको वहाँ पे ऐसा इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा जहाँ पे आप आज अभी काम कर रहे हो। सो अभी मत छोड़ें, अपना काम पहले स्टेबल कीजिए, दूसरे काम को। कहते हैं ना, जब हम हम दूसरा कदम तभी रखते हैं ज़मीन पे जब सॉरी हाँ जब हम जो पहला कदम है उसे वापस ज़मीन पे रख देते हैं। आपको आ, आपको पता ही होगा हम कैसे चलते हैं, जैसे ऐसे, तो हम पिछला कदम तभी उठाते हैं जब हम अगला कदम रख देते हैं, ठीक है। सो इसीलिए पहले अपने आप को स्टेबल कर लें। अब जो वेट कर रहे हो वो होगा, लेट होगा, थोड़ा सा डिले है ज़रूर डियर, हार मत मानिए, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मुझे नज़र क्या आ रही है, पहले अगर आप कोई जॉब वगैरह यहाँ पे कोई छोड़ने का सोच रहा है और अपना नया बिजनेस स्टार्ट करने का सोच रहा है या फिर कुछ और काम करने का सोच रहा है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी अपना वो पहला काम तब तक ना छोड़े जब तक आप श्योर ना हो जाएं कि हाँ आपका ये काम स्टेबल बन चुका है अभी, ठीक है। ये गाइडेंस हो सकते हैं किसी के लिए। प्लीज़ एंजल्स या किंग ऑफ कप्स, हो सब कुछ है इसके पास, क्या नहीं है। किंग ऑफ कप्स के पास क्या नहीं है, प्यार है, दौलत है, शोहरत है, सब कुछ तो है। तो ये ये एनर्जी हो जाएगी आपकी, don't worry. One more card angels. छोटी, देखो मैं ये नहीं कह रही कि हाँ भाई आ, हमेशा बड़ी की तरफ छलांग लगाओ, ठीक है, हमेशा बड़ी चीज़ों को चुनो, ये नहीं बोल रही मैं, ये नहीं कह रही कि छोटी चीज़ें अगर आए तो उन्हें इग्नोर करो, पर अगर कोई चीज़ आ रही है उससे आपका प्रॉफिट नहीं हो रहा है इतना ज़्यादा, तो क्या फ़ायदा है उस चीज़ का, बताएं। तो आप ऐसा करें ना जिस चीज़ का फ़ायदा हो लॉन्ग टर्म के लिए। नंबर वन में भी कहीं ना कहीं ये एनर्जी आई थी मुझे। अगर आप लो वगैरह के लिए ट्राई कर रहे हैं, नेम फेम चाहते हैं तो वो भी मिलेगा। लो वगैरह का जैसे मैंने पहले ही बता दिया था आप लोगों को। कोई जस्टिस की फील्ड में अगर जाना चाहता है, खैर रहने दीजिए, बस इतना ही। देखिए, बिजनेस कर रहे हो क्या खुद का? अगर कर रहे हो बहुत अच्छा रहने वाला है। वेट करें थोड़ा सा। यहाँ पे मुझे ना टेन दिखा, डबल टाइम, डबल क्या ट्रिपल टाइम, मुझे एक टेन और दिखा था। हाँ, यहाँ पे आपने टेन नंबर ही चूज़ किया, यहाँ पे देख सकते हैं। मे बी टेन वीक, इस रीडिंग से दस महीने बाद आप कहीं और होंगे। मेरा कहने का मतलब है आप जहाँ फ़िलहाल हैं उससे अलग होंगे। ओ my God, ये कार्ड है ना सबसे अलग रह गया था, मैंने देखा ही नहीं। सो, आप अपने काम पे फोकस करते रहें। एक अपॉर्चुनिटी ऐसी है जो आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देगी, और जिस काम पे आप का, जिस वर्क पे या फिर जिस एम पे, जिस पैशन पे आप काम करने वाले हैं वो आपको बहुत ज़्यादा फायरी एनर्जी देगा। उससे उसे आपसे बेहतर कोई नहीं कर सकता, और आप बेहतर करेंगे और इसी में आपको सक्सेस मिलेगी। Okay, so yeah now let's see with oracle deck. Okay, please angels tell me, क्या मैसेज है आपका, क्या कहना चाहते हैं आप पाइल नंबर टू को? मैंने बता दिया है, फिर भी अगर एक बार थोड़ा सा बताऊं तो सुन लीजिए। अगर आप लो वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, हो जाएगा, लेकिन काम डिले रहेगा। बाहर जाने का ट्राई कर रहे हो, हो जाएगा वो भी, लेकिन डिले होगा, उसमें भी डिले रहेगा आपका जो भी काम बनेगा उसमें थोड़ा सा। आ, आपको कोई अथॉरिटी मिल सकती है, कोई पावर, कोई लीडरशिप की आ, ऐसी चीज़ कोई मिल सकती है, या फिर कोई पोजीशन ऐसी मिल सकती है आपको। अगर आप कोई हीलर बनना चाहता है आप में से तो बहुत अच्छा रहेगा। मेडि मेडिकल फील्ड में अगर आप जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। खुद का बिजनेस कर रहे हो, करना चाहते हो, अच्छा रहेगा। कोई अपॉर्चुनिटी आने वाली है लेकिन इतनी अच्छी नहीं है आपके लिए। आपके लिए जो है वो आपका पैशन है, आपका पैशन किस चीज़ में है उस पर फोकस कीजिए, डेफिनेटली सक्सेस मिलेगी। शुरुआत में आपको लगेगा क्या यार प्रॉफिट तो नहीं हो रहा, हो जाएगा। पाथ अब आपके ऊपर है कौन सा पाथ आप चूज़ करने वाले हैं। एट, ठीक है, पाथ चूज़ कीजिए, आपके ऊपर है कौन सा करेंगे, it's all up to you. और ये जो भी पाथ आप चूज़ करोगे वो आपके लिए सक्सेस लाएगा। बैलेंस कीजिए अपने इमोशंस को, अपने आप को बैलेंस करना सीखे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए, आप देख नहीं पा रहे हो अपनी पावर को, आप पहचान नहीं पा रहे हो, जान नहीं पा रहे हो, ठीक है, कि क्या है मेरे अंदर पावर्स, कौन सी चीज़ मैं बेहतर कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, उसे जानिए, उसके बाद बेहतर रहेंगी चीज़ें, ठीक है। एक्सेप्टेंस, एक्सेप्ट करें सिचुएशन को जैसे भी है, उससे मुंह ना मोड़े, उसका सामना करें। फिलहाल अगर सिचुएशन अच्छी नहीं चल रही है, that's not mean कि वो परमानेंट है। परमानेंट तो कुछ भी नहीं है ना दुनिया में, तो ये सिचुएशन कैसे परमानेंट हो सकती है? हाँ, don't worry बच्चा, ऐसा मैं नहीं गॉड बोल रहे हैं, कहीं आपको लगे कि हाँ हमें बच्चा कहने लगे, ऐसा कुछ नहीं है। हाय <laughs> और देख सकते हो स्माइली, तो ढेर सारी मुस्कान आने वाली है आपके चेहरे पे, बहुत बड़ी मुस्कान आने वाली है। अपने आप पे काम करते रहें, टेक एक्शन, एक्शन ले सकते हैं, जल्दी से लीजिए। Seven hmm maybe next month आपके लिए कुछ आए, क्योंकि मुझे यहाँ पे सेवन दिखा, टेन सेवन इम्पोर्टेंट नंबर हो सकते हैं आपके लिए। नो नीड टू वरी, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चूज़ अ न्यू डायरेक्शन, देखा मैंने जैसे कहा, आपको एक न्यू डायरेक्शन चूज़ करने की ज़रूरत है, अपने आप को चूज़ करने की ज़रूरत है, अपने पैशन को चूज़ करने की ज़रूरत है। अबंडेंस तो आएगी ही, फिर आएगी क्यों नहीं, वो तो आएगी ज़रूर, not the right time. आप पाइल नंबर वन देख सकते हैं, सेम कार्ड्स उसमें थे वहाँ। फाइव नंबर चेंज आने वाला है बहुत जल्द, ठीक है, बी असर्टिव, ठीक है, जो होने वाला है ना उससे गॉड को बताएं कि हाँ मुझे ये चाहिए, हो जाएगा। Let's see, अपने आप को पेन ना दे, ज़्यादा मत सोचें क्या आ रहा है। You are God gifted, you need to learn this for highest purpose. जो भी चल रहा है उसको आपको सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आपके पर्पस के लिए है जो आपका आपको अबंडेंस यूनिवर्स देने वाली है। कल मुझे है ना किसी का कमेंट मिला कि यूनिवर्स ने तो मुझसे इतने मेरे टेस्ट लिए हैं या अब तो मुझे भरोसा नहीं रहा उन पे।
देखिए रिया, अगर आपकी लाइफ में ढेर सारी प्रॉब्लम आई है ना, that's not mean कि यूनिवर्स आपके साथ अच्छा नहीं कर रही, जस्टिस नहीं कर रहे हैं। अगर आपकी लाइफ में ढेर सारी प्रॉब्लम है ना, तो आपको ये टेस्ट किया जाता है कि आप कितना भगवान पे विश्वास रखते हो उस बुरे टाइम में भी। और अगर आप उस बुरे टाइम में भी भगवान पे विश्वास रखते हो ना, मैं लिख के दे सकती हूँ, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपका साथ वो नहीं छोड़ेंगे। You are God gifted, आप गॉड गिफ्टेड हैं। You need to learn this for highest purpose. आपको ये सीखने की ज़रूरत है जो भी चल रहा है उससे। ये मत सोचे कि हाँ भाई मेरे से नहीं होगा, जस्ट वेक अप, जगाइए अपने आप को। आपको अपनी पावर्स नहीं पता, जैसा कि मैंने बोला यहाँ, आपको अपने आप आपके बारे में नहीं पता आपके अंदर कितनी पावर है। You need to wake up, okay. Don't attached with things and peoples, learn it. इतना ज़्यादा अटैच मत हो लोगों के साथ, चीज़ों के साथ कि बाद में वो आपको पेन दे, ओके। या आपकी लव लाइफ से भी मैसेज हो सकता है कि आप किसी से ऐसा अटैच हुए कि वो चला ही गया फिर। <laughs> So yeah that's all for you. I hope you like the video, enjoy the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो subscribe my channel if you are new here, like कीजिए वीडियो को, कमेंट में ज़रूर बताएं कैसी लगी video, and share this video, bell icon को प्रेस कर दीजिए। If you want your personal reading then contact me. Love you all, bye bye, take care.